हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं आज हम बनाने वाले हैं चने की दाल की नमकीन, और वो भी बहुत ही आसान तरीके से, बिना सोडा और बिना किसी झंझट के। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें क्या करना है, चने की दाल ले लेनी है। तो मैंने यहाँ पर एक कप चने की दाल ली है। दाल को मैंने छः सात घंटे के लिए भिगो दिया है। दाल को हम रात को भी भिगो कर रख सकते हैं ताकि सुबह उठकर दाल की हम नमकीन बना सकें। सारी रात दाल भीगी रहेगी तो बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगी और आप सुबह में नमकीन बना सकते हैं, या फिर आप सुबह को भिगो दें, शाम में बना लें। तो यहाँ पर हमने दाल को पानी से निकाल दिया है। दाल को हम अच्छे से धो लेंगे, तीन से चार बार दाल को धोएंगे। उसके बाद हम सारा पानी निकाल देंगे दाल का और किसी टॉवल पर डालकर दाल को हम इस तरीके से सुखा लेंगे, यानी कि जो दाल पर पानी है वो पूरी तरह से हम सूखने देंगे। ये देखिए, यहाँ पर दाल को हमने फैला दिया है थोड़ी देर के लिए, जब तक हमारा तेल गर्म होगा यहाँ पर पानी सारा सूख जाएगा। तो दोस्तों, दाल हमारी यहाँ पर तैयार हो गई है। तेल भी यहाँ पर हमने गर्म कर लिया है। गैस को हम यहाँ पर तेज़ रखेंगे और तेज़ गैस पर हम यहाँ पर छलनी में यानी कि करछी में भरकर दाल को तेल में डाल देंगे और दाल को हम चलाते रहेंगे। तो दोस्तों, दाल को फ्राई करने के लिए हम बड़ी कढ़ाई लेंगे ताकि जो तेल है हमारे ऊपर ना आ जाए, वही नुकसान ना हो। तो हम सावधानी बरतेंगे यहाँ पर और आराम से दाल को फ्राई करेंगे। दाल को हम हल्का ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। जब दाल अच्छे से हल्की और फ्राई हो जाएगी तो तेल के ऊपर आ जाएगी। ये देखिए, आप देख सकते हैं यहाँ पर थोड़ी-थोड़ी दाल तेल के ऊपर आने लगी है और हम दाल को अच्छे से चलाते रहेंगे ताकि बढ़िया तरीके से करारी दाल सिक जाए। ये देखिए दोस्तों, बहुत ही आसान तरीका है। आप इसमें ना ही सोडा डालिए और ना ही आपको कोई भी ताम झाम करने की ज़रूरत है। बहुत ही आसान तरीका है। ये देखिए, आप देख सकते हैं दाल एकदम ऊपर आ गई है और बहुत ही सॉफ्ट और एकदम करारी हमारी जो नमकीन है वो बनने वाली है। एक चीज़ और है, दाल को फ्राई करते टाइम आप एक दो दाने निकाल कर ठंडे करके आप चेक कर सकते हैं। अगर आपको थोड़ी सी करारी कम लगे तो दाल को थोड़ा सा और फ्राई कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा तरीका है। आप दाल को फ्राई करते टाइम ज़रूर एक बार दो चार दाने निकाल कर चेक कर लें, इससे बहुत ही आसानी होगी दाल को फ्राई करने में। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारी जो दाल है वो फ्राई हो गई है, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा कलर है। ये देखिए, इतना ही हमें दाल को फ्राई करना है। हल्का ब्राउन कलर आ गया है दाल में और दाल सारी तेल के ऊपर आ गई है। ये देखिए, अब हम एक प्लेट में निकाल लेंगे, टिश्यू पेपर के ऊपर निकालेंगे ताकि जो तेल है वो सारा टिश्यू पेपर में आ जाए।
ये देखिए, सारी दाल निकाल लेंगे और हम जो बची हुई दाल है वो भी इसी तरीके से फ्राई करेंगे। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने सारी दाल को निकाल लिया है। अब दूसरी बार भी हम दाल इसी तरीके से फ्राई करेंगे। यहाँ पर भी हम गैस को तेज़ रखेंगे और तेज़ गैस पर हम दाल को चलाते रहेंगे। चलाते हुए दाल को हम फ्राई करेंगे और तेल से हम बच के रहेंगे भाई। तेल की चीज़ों से थोड़ा सा हमें बचकर काम करना चाहिए, क्योंकि डर रहता है तेल की छींटें हमारे ऊपर ना आए। ये देखिए, दूसरी बार की भी दाल हमने अच्छे से फ्राई कर ली है। दाल को हम निकाल कर अब कर लेंगे थोड़ा सा ठंडा। ये देखिए, प्लेट में करके थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। दाल यहाँ पर ठंडी हो गई है। ये देखिए दोस्तों, कितनी बढ़िया आवाज़ आ रही है और बहुत ही करारी दाल बनी है। ये देखिए, यहाँ पर हमारी जो नमकीन है बहुत ही करारी बनने वाली है। अब हम दाल में कर लेते हैं मसाले मिक्स। तो मैंने यहाँ पर काला नमक और लाल मिर्च को मिक्स करके आधा चम्मच लिया है और हम एक चौथाई चम्मच चिली फ्लेक्स ले लेंगे, एक चौथाई चम्मच हम ऑरिगेनो डाल देंगे और मैंने यहाँ पर सूखा पुदीना लिया है एक चम्मच। पुदीनों को थोड़ा सा हम तोड़कर डाल देंगे इस तरीके से, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा नमकीन में। अब हम यहाँ पर ऐड कर देंगे एक चौथाई चम्मच अमचूर पाउडर, एक चौथाई चम्मच हम चाट मसाला ले लेंगे और एक चुटकी हम यहाँ पर हींग डाल देंगे। थोड़ी सी हम यहाँ पर कश्मीरी मिर्च डाल देंगे, क्योंकि हमने पहले भी नमक और मिर्च पाउडर मिक्स करके डाला हुआ है। थोड़ी सी कश्मीरी मिर्च डाल दी है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर हम अच्छे से मसाले को मिक्स तो दोस्तों यहाँ पर हमने मसाले जो हैं अच्छे से मिक्स कर दिए हैं।
कर लेंगे।
मसालों को आप कम या ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। किसी एयर टाइट कंटेनर में भरकर आप नमकीन को एक महीने के लिए रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो कैसी लगी आपको हमारी ये वीडियो कमेंट में ज़रूर बताना।